नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों AITT 112 का रिज़ल्ट डिक्लेयर हो गया है। आप सभी ने लगभग मेरे हिसाब से रिज़ल्ट भी डाउनलोड कर लिया होगा। आपका marksheet और आपका सर्टिफिकेट दोनों आ चुका है पोर्टल पे। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ जो आईटीआई पास स्टूडेंट होते हैं और आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं, तो उन्हीं का ही सिर्फ रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है 112 का। नॉन आईटीआई का अभी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो फ़िलहाल आप सभी को इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक आपका रिज़ल्ट क्लियर नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर आईटीआई वालों का प्रैक्टिकल और सेशन नंबर के बेसिस पे ही रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है। ठीक है, यहाँ पर इनका कोई भी थ्योरी का एग्ज़ाम अब नहीं होने वाला है और नहीं होगा। ठीक है, जो बच्चे आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करेंगे तो उनका रिज़ल्ट सिर्फ प्रैक्टिकल और सेशन नंबर के बेसिस पे ही आ जाएगा। ठीक है, जिन बच्चों ने भी अपना marksheet और सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लिया है, प्लीज़ आप अपने सर्टिफिकेट की डिटेल्स अच्छे से चेक कीजिए कि आपकी जो डिटेल्स हैं बिल्कुल सही हैं कि नहीं है। आपके स्पेलिंग मिस्टेक, आपके एनएसएस सर्टिफिकेट में जो डिटेल्स दी गई हैं वो आप ही की होनी चाहिए। ठीक है, वहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ आपका होना चाहिए, आपका मदर नेम, फादर नेम, आपका नाम, सब कुछ अच्छे से चेक कीजिए। अगर मिस्टेक है तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको कैसे अपना सर्टिफिकेट फिर से सही करवाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर आपके रिज़ल्ट या आपके marksheet में कोई प्रॉब्लम है, और आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि अगर उनका ये प्रॉब्लम है marksheet से रिलेटेड तो मे बी उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। दोस्तों आपको करना क्या है, अगर आपके marksheet या सर्टिफिकेट में डिटेल्स गलत दिख रही हैं या फिर आपको स्पेलिंग मिस्टेक दिख रहा है, आपको करना क्या है, सिंपली आप आईबीएम वाला पोर्टल ओपन करेंगे। ठीक है, जिसे हम न्यू पोर्टल बोलते हैं अप्रेंटिसशिप का। उसको ओपन करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कैसे करते हैं ये आपको पता है, लॉगिन कर लीजिएगा। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर कैंडिडेट डैशबोर्ड दिखता है। सबसे पहला पेज यही ओपन होता है जब हम लॉगिन करते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको देखना है यहाँ पर लेफ्ट साइड में बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा AITT grievance. जैसे ही आप AITT grievance पे क्लिक करते हैं तो एक नया पेज ओपन होता है और जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लिखा होगा Grievance लिस्टिंग। यहाँ पर क्या हो करते हैं हम लोग, यहाँ पर अगर आपके marksheet या सर्टिफिकेट में कोई डिटेल्स गलत होती हैं तो यहाँ पर हम कंप्लेन रजिस्टर्ड करते हैं, जिस कंप्लेन को डीजीटी अपने हैंड में चेक करती है और अगर आपका कंप्लेन जो है बिल्कुल सही पाया जाता है तो उस चीज़ को क्या किया जाता है, सुधार दिया जाता है। फिर आपका दोबारा से सर्टिफिकेट और marksheet जो होती है दोबारा से जनरेट कर दी जाती है। ठीक है, तो ये प्रोसेस होता है। अगर आपके सर्टिफिकेट या marksheet में कोई डिटेल गलत हो जाती है तो इसी प्रोसेस के थ्रू आपका जो डिटेल्स होती हैं उसे दोबारा से सही कर दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता दूँ, यहाँ पर जो Grievance रजिस्टर्ड हो रही है ये अभी पुराने बच्चों का ही हो रहा है, जो 111 बैच के हैं उन्हीं का ही हो रहा है। यहाँ पर 112 का अभी अपडेट नहीं किया गया है, तो जैसे ही 112 का यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा उसके बाद जो बच्चे 112 में हैं और उनके marksheet में कोई प्रॉब्लम या सर्टिफिकेट में कोई प्रॉब्लम है, फिर आप कंप्लेन रजिस्टर्ड कर सकते हो। देखिए अब आप लोग का एक डाउट होगा कि सर अगर 112 का भी आया ही नहीं है तो आपने ये वीडियो बनाया क्यों? देखिए, बनाना बहुत ज़रूरी था क्योंकि काफ़ी लोग कंफ्यूज थे और काफ़ी लोगों के सर्टिफिकेट में प्रॉब्लम आ रही थी और काफ़ी लोगों द्वारा क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि जो सर्टिफिकेट आया उसमें हमारी कुछ डिटेल्स गलत है तो हम उसे कैसे सुधारें, इसलिए मुझे इस वीडियो को बनाना पड़ा। बट मैं आपको बता दूं, जो प्रोसेस मैं अभी बता रहा हूं वो प्रोसेस बिल्कुल 112 के लिए भी लागू होगा, वही प्रोसेस आपको करना है अगर आपके मार्कशीट या सर्टिफिकेट में कोई प्रॉब्लम है तो। ठीक है, आप प्रोसेस देख लीजिए, जैसे ही 112 का ऑप्शन ओपन हो जाता है तो उसके बाद आप लोग कंप्लेन रजिस्टर कर देना। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे आप कंप्लेन रजिस्टर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा प्लस राइज ग्रीवेंस रिक्वेस्ट का। जैसे ही आप राइज ग्रीवेंस रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाता है। तो कुछ इस टाइप का एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर देखिए क्या लिखा होगा, राइज ग्रीवेंस रिक्वेस्ट। तो इसी में आपको अपनी रिक्वेस्ट डालनी है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है सर्टिफिकेट के अंदर या मार्कशीट के अंदर, तो आप यहीं से ठीक करवाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एग्ज़ाम नंबर 111। तो यहाँ पर 112 जब लिखा हुआ आ जाएगा तो आप अपना कंप्लेंट रजिस्टर्ड करवा देना। ये प्रोसेस अच्छे से देख लीजिए, जो भी 112 में जो बच्चे हैं ये प्रोसेस सभी पे लागू होगी। ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। जैसे यहाँ पर एग्ज़ाम नंबर 112 लिखा हुआ आ जाएगा आप लोग अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करवा देना। देखिए यहाँ पर कैटेगरी लिखा है और यहाँ पर सब्जेक्ट लिखा है और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखा है। मैं आपको एक एक करके चीज़ें समझाता हूँ। यहाँ पर आपको कैटेगरी चुनना है, किस कैटेगरी में आपको चेंजेस करना है। दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको सब्जेक्ट लिखना है, क्या सब्जेक्ट है, क्या आपका प्रॉब्लम क्या है आखिर में। ठीक है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन में लिखेंगे जो भी प्रॉब्लम है उसे फुल डिटेल में लिखेंगे कि आखिर क्या चीज़ें कमी है, क्या चीज़ उनमें सुधारना है, ये सब चीज़ें आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। जो चीज़ भी आप सुधरवा रहे हैं सर्टिफिकेट या मार्कशीट के अंदर, उसके रिलेटेड आपके पास एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है। ठीक है, जैसे कि मान के चलिए कि अगर आपका नाम में सुधरवाना है तो उससे रिलेटेड आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट क्या हो सकता है। ठीक है, आपके पास कोई सर्टिफिकेट होगा जिसमें आपका नाम सही लिखा होगा, उस सर्टिफिकेट को आपको क्या करना है, यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के बटन है, इस सबमिट के बटन पर आपको क्लिक करके सबमिट कर देना है। ठीक है, अब आपको मैं दिखाता हूँ कैटेगरी में क्या-क्या ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन क्या-क्या मिलेगा। रिजल्ट नॉट प्रोसेस, क्या आपका रिजल्ट नहीं आया है तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हो। रिजल्ट प्रोसेस विथ अ ज़ीरो और इनकरेक्ट मार्क्स, जिनके रिजल्ट में ज़ीरो है और इनकरेक्ट मार्क्स है, आपको लगता है कि मार्क्स कम है तो ये भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद edit N S A details, N S A detail यानी नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, इसका मतलब होता है एन एस ए का। ठीक है, तो अगर आपके नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट जो आपका आया है उसके अंदर आपका कोई प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है या डिटेल्स गलत है तो ये आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑप्शन ये दिया गया है कि change candidate types, non ITI और आईटीआई। कभी-कभी क्या होता है, जो बच्चे आईटीआई पास होते हैं उनको नॉन आईटीआई भी कंसीडर कर लिया जाता है कभी कभी। तो अगर ये प्रॉब्लम भी अगर है आपकी तो ये प्रॉब्लम भी आप यहाँ से सुधरवा सकते हो, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए जो भी आपकी प्रॉब्लम है यहाँ पर, तो ये कैटेगरी दी गई है, इस कैटेगरी में आपकी मैच करनी चाहिए कोई भी प्रॉब्लम, और इस कैटेगरी से जो भी आपकी प्रॉब्लम मैच कर रही है तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट लिखिए, जो सब्जेक्ट है आपका, ठीक है, यानी जो आपकी प्रॉब्लम है उसकी हेडिंग लिखनी है आपको, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर, और डिस्क्रिप्शन में आपको अपना पूरा डिटेल्स लिखना है कि आपकी प्रॉब्लम आखिर है क्या और आपको क्या सुधरवाना है, ठीक है। उसके बाद सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर दीजिए। उसके बाद सबमिट में बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो सबमिट हो जाएगा। कुछ दिनों के अंदर ही आपका डीजीटी उस कंप्लेन को ठीक करके आपका जो सर्टिफिकेट है दोबारा से इशू कर देगा। फिर आप दोबारा से अपना सर्टिफिकेट जो है बिल्कुल सही तरीके से डाउनलोड कर पाओगे। दोस्तों ये एक प्रोसेस होता है कैसे आप ग्रीवेंस रिक्वेस्ट डालते हैं। तो जैसे ही 112 का यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है तो आप 112 के जो भी बच्चे हैं और जिनके भी सर्टिफिकेट या मार्कशीट में प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप अपना रिक्वेस्ट डाल दीजिएगा, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।